तो दोस्तों आज हम हैं नर्मदा नदी के तट पर इस्थित होसंगाबाद सहर में होसंगाबाद का नया नाम नर्मदापुरम है नर्मदापुरम का नर्मदा नदी के तट पर इस्थित सेठानी घाट बहुत ही प्रसिद्ध है सिठानी घाट के प्रिसिद्ध होने का कारण घाट का पक्का होना नहाने में सुविधा, पूजन, हवन और विशेश अनुस्ठान की भी सुविधा होना इस सिठानी घाट की लोगपिरीता को और बढ़ाता है इस सिठानी घाट के किनारे कई प्रिसिद्ध मंदिर भी हैं इस कारण यह घाट इसनान ध्यान के लिए सबसे अच्छा माना जाता है इस घाट के किनारे ही कई सिवलिंग इस्थापित हैं लोग इसनान करने के बाद माता नर्मदा का जल इन सिवलिंगों पर अर्पित करते हैं और साथ ही साथ विसेश पूजन भी करते हैं पूजन करवाने के लिए पंडित नर्मदा नदी के इस घाट पर बैठे रहते हैं जो नर्मदा पूजन, शिव पूजन, ग्रह दोस, वास्तो दोस, पित्र दोस आदी का पूजन करवाते हैं और नर्मदा माता से प्रात्ना करते हैं कि भक्त के जीवन में सुक सम्रद्धी बनी रहे नर्मदा घाट के किनारे पूजन करने का अपना ही महत्तो है क्योंकि नर्मदा नदी के दर्सन मातर से ही पापों से मुक्ति मिलती है दुखों का नास होता है और जीवन में आए दोस्त खत्म होते हैं सावन के महिने में तो इस घाट पर हजारों की संख्या में लोग इसनान ध्यान और पूजन करवाते हैं कावर दूर दूर से नर्मदा नदी के जल को अपने मटके में भर कर सिवधाम को जाते हैं कई कावर्टों होसंगाबास से उज्जेन नर्मदा जल लेकर महाकाल को अरपित करते हैं इस तरह सेठानी घाट से भक्त नर्मदा जल लेकर अपनी स्रिधा अनुसार सिवधाम को जाते हैं नर्मदा नदी का सनातन धर्म में विसेश इस्थान है कहा जाता है कि मा नर्मदा देवों के देव महादेव की पुत्री हैं नर्मदा पुराण के अनुसार सिवधी से मा नर्मदा की उत्पत्ती हुई है इसलिए मा नर्मदा सिवधी की पुत्री मानी जाती हैं मा नर्मदा के कई नाम हैं लेकिन इनमें सांकरी, रुद्रदेह वा रेवा प्रमुक नाम हैं बाईव पुराण के अनुसार तांडव नित्य करते समय सिव जी का जो पसीना निकला वह नर्मदा के रूप में प्रवाहित हुआ वहीं इसकंद पुराण के अनुसार सिव जी की तपस्या के दोरा निकले पसीने की एक बून से मा नर्मदा की उत्पत्ती हुई है मा नर्मदा की उत्पत्ती माग सुकल की सप्तमी को हुई थी इसलिए नर्मदा जैन्ती इस दिन मनाई जाती है हुसंगाबाद में अब नर्मदा जैन्ती एक महस्वा की रूप में मनाई जाती है नर्मदा पुरान के अनुसार माता गंगा के इस्नान करने से जो फल मनुस्य को प्राप्त होता है वो मा नर्मदा के दर्सन मातर से मिल जाता है नर्मदा नदी सबसे पवित्र नदी मानी जाती है नर्मदा नदी का हर कंकर संकर कहलाता है कहा जाता है कि जब नर्मदा नदी की उत्पत्ती हुई तब मा नर्मदा का आवेक इतना अधिक था कि कोई परवत उसके आवेक को नहीं सहन कर पा रहा था तब बिंदपुत्र मेकल ने आवे को अपने उपर धरण किया इसलिए मा नर्मदा का नाम मेकल सुता भी है सभी नदियों में सिर्फ नर्मदा ही एक ऐसी नदी है जिसकी परिक्रमा की जाती है अन्य किसी नदी की परिक्रमा नहीं होती है कहा जाता है कि मकर संकरांती, सोमबती आमावश्या, सिवरात्री, माग पूर्णिमा, कार्तिक पूर्णिमा आदी के दिन मा नर्मदा में इसनान करने से पूर्व वर्तमान जन्म के पापों और रोगों का छै नर्मदा में डुपकी लगाने से होता है इसलिए आप जीवन में एक बार नर्मदा नदी में इसनान ध्यान वाप पूजन जरूर करें यह घाट इतना साफ और स्वक्च है कि इस घाट के किनारे कई मूवी और गानू की सूटिंग भी हुई है नर्मदा नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे जाने के लिए यहां नाओ की सुधा भी मिल जाती है या किसी प्रकार का विसेश पूजन जो कि नर्मदा नदी के ठीक बीचो बीच होता है तो इस तरह के पूजन को करवाने के लिए भी नाओ उपलब्ध रहती है जो भक्त को नदी के बीचों बीच ले जाकर पूजन करवा कर ले आती है समाने दिनों में माता नर्मदा नदी का जल समाने इस तर पर ही रहता है लेकिन बरसात के समय माता नर्मदा नदी का प्रवाह विकराल रूप धारण कर लेता है ये घाट नर्मदा जल से डूप जाते हैं नर्मदा जल का प्रवाह इतना धुआधार होता है कि घाटों के किनारे पुलिस बल लगानी पड़ जाती है कि कोई भी व्यक्ति घाट से बहना जाए कई बार अधिक बारिस होने के कारण नर्मदा जल प्रवाह इतना अधिक हो गया था कि होसंगाबास सहर में नर्मदा जल आ गया था किनारे पर रहने वाले लोगों के घर में तक जल भर गया था माता नर्मदा नदी के इस विकराल क्रोध को सांथ कराने के लिए यहां कई अनुष्ठान और यग्य करवाए गए थे तब जाके माता नर्मदा का क्रोध सांथ हुआ और जल इस तर कम हुआ नर्मदा पुरम इस्थिच सिठानी घाट भोपाल से लगभग 80 किलोमीटर दूरी पर है नर्मदा पुरम खुद एक रेलवे इस्टेशन है जहां से यह सिठानी घाट 1.5 किलोमीटर दूरी पर है वैसे तो नर्मदा पुरम में कई घाट इसनान करने हेतु है जो की अलग-अ पर यह सिथानी घाट उन प्रमुग घाटों में से एक है जहां सुरक्षा के लिए पुलिस कर्मी और अपातकाल का आफिस भी घाट पर ही इस्तित है आप यहां बाई, कार या टेक्सी से आसानी से पहुंच भी सकते हैं भोजन हेतु यहां आपको उचिस सुधा भी मिल जाए तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो वीडियो को लाइप कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कॉमेंट में जै नर्मदा माता जरूर लिखें थैंक यू